इस वीडियो के अंदर हम लोग WordPress का यूज़ करके एक Website क्रिएट करेंगे। जो हमारा आज का टॉपिक रहने वाला है वो है यहाँ पे एक रेस्टोरेंट के लिए Website. आप यहाँ पे चेक कर सकते हो इस Website के ऊपर एनिमेशंस लगे हुए हैं और पीछे आपके पास बैकग्राउंड में एक एनिमेटेड सा वीडियो जो है वो प्ले हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा इसका एक मेन लुक रहने वाला है। डायरेक्टली हम लोग देखते हैं इसके डेमो को कि इस at the end of this video आप यहाँ पे क्या बना करके रेडी करने वाले हो। लेफ्ट हैंड साइड पे ऊपर आपके पास लोगो है, राइट हैंड साइड पे आपके पास नेविगेशन बार या फिर नेविगेशन मेन्यू है। पीछे एक वीडियो प्ले हो रहा है, ऊपर आपके कंपनी का नाम, होटल या रेस्टोरेंट का नाम और आपका एक टैगलाइन आप यहाँ पे दिखा सकते हो। नीचे अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो यहाँ पे आप देखोगे साइबर होटल या रेस्टोरेंट जो भी आपको दिखाना है और आपके इमेजेस रहेंगे और ऑब्वियसली इसके ऊपर भी आपका जो एनिमेशन है वो परफॉर्म होगा और वो कुछ इस तरीके से आपको लुक प्रोवाइड करेगा। यहाँ पे आप डिटेल्स को रीड आउट कर सकते हो। नीचे अगर मैं स्क्रॉल करूँ तो किन किन ब्रांड्स के लिए आपने काम किया है या फिर कौन कौन से ऑफिसेज में आपने फूड डिलीवरी की हुई है, उनके लोगो आप यहाँ पे लिस्ट कर सकते हो। उसके नीचे फीचर, डिलीशियस प्रोडक्ट, कुछ प्रोडक्ट्स आपके यहाँ पे लिस्टेड रहेंगे, खाने के आइटम्स। यहाँ पे आप डॉलर का सिंबल, रुपी का सिंबल, प्राइस चेंज कर सकते हो, इमेजेस चेंज कर सकते हो, सारा कुछ कंटेंट आप यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। ये जो एरिया है कस्टमर के फीडबैक है उनके नाम के साथ, और नीचे आपका एक फुटर है जहाँ पे आपका कॉन्टैक्ट डिटेल्स रहेंगे और आपके सोशल मीडिया के लिंक आप यहाँ पे दे सकते हो। इस पूरे के पूरे Website के इमेजेस को, कंटेंट को आप अपने अकॉर्डिंग कस्टमाइज़ कर सकते हो और चेंज कर सकते हो। बात करते हैं यहाँ पे अबाउट अस पेज की, तो ये आपका एक अबाउट अस पेज का लुक रहने वाला है। पीछे आप देखोगे एक इमेज है, काफ़ी अच्छा लग रहा है, बेसिक से डिटेल्स है आपके, और ये आपका एक स्लाइडर है, इसको आप चेंज करके देख सकते हो। कुछ सेकंड्स के बाद ये अपने आप भी यहाँ पे चेंज होता रहेगा। और कुछ डिटेल है आपके यहाँ पे, और अगर हम नीचे स्क्रॉल करें तो अगेन डिटेल्स आपके मेंशनड है, आपके शेफ़ है, उनके सोशल मीडिया के आइकन आप यहाँ पे देख सकते हो, और नीचे आपका एक फुटर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सिमिलरली यहाँ पे आपके पास एक मेन्यू का पेज है और ये आपका एक मेन्यू का पेज है। यहाँ पे आप देखोगे आपके मेन्यू कार्ड्स लगे होंगे, कौन सी चीज़ आप कितने में यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हो वो डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। और ये प्रॉपर एक मेन्यू कार्ड है, इसको आप चेंज कर सकते हो, ऐड कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग। और नीचे आपके पास यहाँ पे एक फुटर है। सिमिलरली आपके पास यहाँ पे एक कॉन्टैक्टस का पेज है, जिसके पास आपके यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स होंगे, फ़ोन नंबर होगा, आपका एक गूगल मैप का एड्रेस होगा, आपका कॉन्टैक्ट फॉर्म होगा। जब भी यूज़र आपका इस फॉर्म को फिल करेगा तो ये डिटेल्स आपको अपने ईमेल एड्रेस के ऊपर रिसीव हो जाएंगे। नीचे आपके ओपनिंग आवर्स है और उसके नीचे आपका एक कॉमन सा फुटर जो कि आपको देखने को मिलेगा। तो कुछ यही एक डेमो है जो हम आज के इस वीडियो के अंदर यहाँ पे क्रिएट करने वाले हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जाके देखें, यहाँ पे आपको web designing, web development, software development, game development बहुत कुछ है जो मैंने ऑलरेडी करा रखा है, आपको ज़रूर पसंद आएगा। और इवन मैं यूट्यूब की तरह जो Website होती है उसका प्रोजेक्ट मैंने शुरू किया हुआ है, ऑलरेडी उसके ऊपर सिक्स वीडियोज़ मैंने अपलोड कर दिए हैं। अब देखिए इस Website को मैं डायरेक्टली लाइव बनाऊंगा, online बनाऊंगा डोमेन एंड hosting के ऊपर।
क्योंकि आप किसी रेस्टोरेंट को एक Website बना के दोगे तो लोग उसको online सर्च करेंगे, वो सिर्फ आपके computer में नहीं होना चाहिए, राइट। तो उसे हम यहाँ पे online लेकर के आएंगे। अगर आपके पास करंटली डोमेन एंड hosting नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करना, आपको दो वीडियो का लिंक मिलेगा। पहली वीडियो मैंने ये बता रखा है कि कैसे आप WordPress को अपने ही computer में इंस्टॉल कर सकते हो और जो काम मैं online करूंगा वो आप अपने ही computer पे कर सकते हो। इन अ फ्यूचर आपका मन करता है कि अब आपको अपनी Website को online लेकर के आना चाहिए, उसे server के ऊपर माइग्रेट करना चाहिए, तो दूसरी वीडियो के अंदर मैंने सिखा रखा है अपने computer से बैकअप फाइल लेकर के उसे online server के ऊपर कैसे माइग्रेट करना है। तो मेक श्योर आप डिस्क्रिप्शन को ज़रूर चेक करें। किसी भी Website को बनाने के लिए और उसे online लेकर के आने के लिए हमें यहाँ पे दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। एक होता है आपका domain name, दूसरा होता है आपका hosting. अगर आप domainracer.com पे आओगे तो यहाँ से आपको वो सारी ही सर्विसेज यहाँ पे मिल जाती है। नीचे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ से आप अपने लिए एक domain name सेलेक्ट कर सकते हो। हमारे केस में हमें WordPress पे काम करना है, हमें डोमेन एंड hosting दोनों की रिक्वायरमेंट है, तो उस चीज़ के लिए web hosting के ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। domainracer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, साथ में प्योर एसएसडी का डिस्क स्पेस प्रोवाइड करते हैं। एसएसडी काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन आपकी Website को 20 टाइम्स फास्टर बनाता है। साथ में आपको फ्री एसएसएल सर्टिफिकेट यानी कि HTTPS secure connection मिल जाता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें यहाँ पे तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जो कि एडवांस तक जाता है two forty nine rupees per month तक। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक domain name यानी कि एक Website को online लेकर के आ सकते हो। अनलिमिटेड एसएसडी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, अनलिमिटेड बैंडविड्थ है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है, प्रीमियम एसईओ टूल मिल जाएगा। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन Website को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक domain name फ्री मिल जाएगा, अनलिमिटेड Website को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे अनलिमिटेड है। यहाँ पे एक एडवांटेज ये है कि आप जितनी मर्जी Website को online लेकर के आ सकते हो। तो ये फ्रीलांसर्स के लिए, आईटी इंडस्ट्री पर्सन्स के लिए, वेब डिज़ाइनर डेवलपर्स के लिए बहुत बढ़िया प्लान है, क्योंकि इसके अंदर कोई लिमिट नहीं है। जितनी मर्जी क्लाइंट्स के Website को online लेकर के आओ और अपना प्रॉफिट आप यहाँ पे कमा सकते हो। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको premium SEO tool free of cost देखने को मिलेगा, जिसकी मार्केट कॉस्ट 49 डॉलर पर मंथ है, अप्रॉक्सीमेटली thirty six thirty seven hundred rupees per month, जिसके लिए आपको पैसे नहीं खर्च करने। domainracer आपको ये फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर रहा है। बेसिक प्लान की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है एक Website आप होस्ट कर सकते हो, एक जीबी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जीबी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। प्रीमियम एसईओ टूल यहाँ पे नहीं मिलेगा आपको, आप चाहो तो अलग से खरीद सकते हो। तो आपके बजट, आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से जो भी प्लान आपको सूटेबल लगता है उसको आप यहाँ पे ऑप्ट करें। मैं करंटली यहाँ पे सिल्वर को सेलेक्ट कर रहा हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से अपना एक domain name सेलेक्ट करें, उसका एक एक्सटेंशन सेलेक्ट करें, चेक पे क्लिक करें। एक बार ये आपको अवेलेबल मिल जाता है। नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू करें, डिटेल्स को रीड आउट करके कंटिन्यू करें, अगेन कंटिन्यू करें और यहाँ से अपना domain name, सिल्वर प्लान जो भी है आपका वो प्रॉपरली चेक करें। सारा कुछ सही लगता है तो यहाँ से आपको चेकआउट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जिस तरीके से आप online शॉपिंग करते हो, अपने ऑर्डर को प्लेस करते हो और साइन अप करते हो, वही प्रोसीजर आपको यहाँ फॉलो करना है। अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करना है, एक पासवर्ड प्रोवाइड करना है और उसके बाद आपको अपना ऑर्डर जो है वो कंप्लीट कर लेना है।
एक बार जब ये हो जाता है तो आप आ जाओगे मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन पे। लॉगिन पे जाने के बाद अपना ऑर्डर कंप्लीट करने के टाइम पे जो ईमेल और पासवर्ड आपने प्रोवाइड किया है वो डिटेल्स प्रोवाइड करके सिंपली आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। जितने भी सर्विसेज आपने सेलेक्ट किए होंगे वो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। सिंपली आपको सर्विसेज के ऊपर क्लिक करना है। सर्विसेज पे क्लिक करने के बाद जिस भी domain name पे आपको काम करना हो उसके एक्टिव बटन पे क्लिक करें। क्लिक करने के बाद राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन मिलता है आपको log in to cPanel. Simply आपको उसके ऊपर क्लिक करना है। तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। domainracer के hosting एंड server के अंदर आपको 100 प्लस ऑप्शन मिल जाएंगे, तो आप यहाँ पे काफ़ी कुछ सीख सकते हो। जैसे ईमेल को हैंडल करने के लिए दुनिया भर के टूल है, जेट बैकअप्स के बहुत सारे ऑप्शन है, फाइल्स को हैंडल करने के लिए टूल्स है, एसईओ के लिए बहुत सारे टूल्स है। तो आप यहाँ पे काफ़ी अच्छा नॉलेज गेन कर सकते हो इस server के ऊपर काम करते हुए। करंटली हमें WordPress के ऊपर काम करना है तो हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे और WordPress के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करें, इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करें। मेक श्योर यहाँ पे H T T P S connection selected हो, आपका करेक्ट domain name हो, डायरेक्टरी आपको खाली छोड़ देना है। WordPress का जो भी लेटेस्ट वर्जन दिखता है उसको सेलेक्ट करें और यहाँ से आपको WordPress इंस्टॉलेशन के बाद उसको लॉगिन करने के लिए उसका डैशबोर्ड, एक यूज़र नेम क्रिएट करना है और एक पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। और इसके बाद मेक श्योर इस ईमेल को डिलीट करके अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करें, क्योंकि यहीं पे आपका कॉन्टैक्ट अस फॉर्म का डेटा आपको ईमेल के ऊपर रिसीव होगा। नीचे स्क्रॉल करके इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करें। इंस्टॉल होने के बाद ये आपका domain name है जो आपने स्टार्टिंग में सेलेक्ट किया होगा अपने लिए। आपको सिंपली उसको ओपन कर लेना है और डायरेक्टली भी आप लिख करके उसको ओपन कर सकते हो। इसके बाद जो आपका domain name है उसको आपको कॉपी कर लेना है। आप चाहें तो पिछले दोनों टैब्स को यहाँ से कट कर सकते हो। न्यू टैब में domain name को पेस्ट करेंगे, उसके बाद एक स्लैश लगाएंगे और फिर आपको लिखना है डब्ल्यू पी माइनस एडमिन और इसके बाद सिंपली आपको एंटर प्रेस करना है। तो ये WordPress डैशबोर्ड लॉगिन करने के लिए क्रेडेंशियल्स मांगेगा जो आपने इंस्टॉलेशन के टाइम पे प्रोवाइड किया, वो प्रोवाइड करके सिंपली आपको इसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद ये आपका WordPress का डैशबोर्ड है। आप यहाँ पे क्या करोगे, आपको सिंपली जाना है प्लगइन्स पे। प्लगइन्स पे जाने के बाद जो भी यहाँ दिखता है उसको सेलेक्ट करके डिलीट करें, करंटली इसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। और इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू प्लगइन पे। यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। सिंपली आपको ये स्टार्टर टेम्पलेट इसको इंस्टॉल करें, एस्ट्रा विजेट इसको इंस्टॉल करें। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है डब्ल्यू पी फॉर्म्स लाइट और ये जो आइकन आपको दिख रहा है इस वाले को इंस्टॉल करें। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है एलिमेंटर और सिंपली आपको ये वाला इंस्टॉल कर लेना है। करंटली इसके 5 मिलियन प्लस यहाँ पे डाउनलोड्स है। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे आपको जाना है प्लगइन्स और यहाँ पे एक ऑप्शन है इंस्टॉल्ड प्लगइन का। सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ सब पे टिक लगा दो, बल्क एक्शन में जाकर के एक्टिवेट और यहाँ से आपको अप्लाई कर देना है। तो प्लगइन्स हो गया इंस्टॉल। ये हमारी Website थी। आप इस Website को यहाँ से जा कर के भी चेक कर सकते हो, ठीक है। और डायरेक्टली अपना domain name लिख करके तो आप उसको देख ही सकते हो। अब हमें इस लुक को चेंज करना है, ये हर साल चेंज होता रहता है तो इसको इग्नोर करें। इस चीज़ के लिए हम जाएंगे अपीयरेंस और यहाँ से हमें जाना है थीम्स पे। थीम्स पे जाने के बाद ऐड न्यू और यहाँ से आपको सर्च करना है एस्ट्रा। इस लुक को इग्नोर करें, ये चेंज होता रहता है टाइम टू टाइम। स्पेलिंग पे ध्यान देते हुए आपको इसको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल होने के बाद इसको एक्टिवेट करें। एक्टिवेट होने के बाद इसके अलावा जो भी आपको दिखता है यहाँ पे उस पर क्लिक करें और उसको सिंपली आपको यहाँ से डिलीट कर देना है। ये आपके server का लोड बढ़ाएंगे जिसकी हमें रिक्वायरमेंट नहीं है। इसके बाद लेफ्ट हैंड साइड पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको अपीयरेंस के अंदर स्टार्टर टेम्पलेट, यही ऑप्शन आपको यहाँ नीचे मिल जाएगा। दोनों में से किसी भी एक के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। एलिमेंटर के ऊपर क्लिक करें। बेसिकली ये आपका एक पेज बिल्डर सेलेक्ट करने को बोल रहा है जिसके ज़रिए आप अपने पेजेस को यहाँ पे एडिट करोगे, कस्टमाइज़ करोगे। इसके बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है बीबीक्यू, ये फ्री वाला आपको दिखेगा यहाँ पे बीबीक्यू रेस्टोरेंट, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद इंपोर्ट कंप्लीट साइट पे क्लिक करें। यहाँ से आप WordPress में इंटरमीडिएटर हो, बिगिनर हो, किसके लिए बना रहे हो वो डिटेल्स प्रोवाइड करें और इस प्रोसेस के पूरा होने का आपको यहाँ पे वेट करना है। तो स्टार्टर टेम्पलेट हमारा यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। आप यहाँ से व्यू साइट कर सकते हो, इवन यहाँ से भी कर सकते हो, या जो ऑलरेडी आपका domain name खुला हुआ है उसको रिफ्रेश करके देखें। अगर आपको यहाँ पे ये वाले ऑप्शंस नहीं मिलते हैं तो आप इसको कट कर दो और अपने डैशबोर्ड में रहते हुए यहाँ से अपनी साइट को एक बार आपको व्यू कर लेना है। व्यू करने के बाद जो मैंने आपको डेमो में दिखाया उससे मिलता जुलता आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे बेसिक चेंजेस कैसे करेंगे, जैसे कि माय ब्लॉग, WordPress website, इसको मुझे हटाना है। तो इस चीज़ के लिए मैं क्या करूँगा, मैं आ जाऊँगा अपने डैशबोर्ड पे। यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद मैं इसको यहाँ से कर रहा हूँ साइबर रेस्टोरेंट, ठीक है। ये जो टाइटल है ना, साइट टाइटल, यहाँ पे मैंने लिख दिया साइबर रेस्टोरेंट। टैग लाइन में ये WordPress website मुझे नहीं दिखाना, अगर आपको यहाँ पे कुछ और दिखाना है तो आप टाइप कर सकते हो। नीचे स्क्रॉल करके सेव चेंजेस पे क्लिक करें, अपनी Website पे आए, यहाँ पे आकर के आपको इसको एक बार रिफ्रेश करना है। तो ये आप देखोगे साइबर रेस्टोरेंट आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बात करते हैं कि ये लोगो कैसे चेंज होगा, तो इस चीज़ के लिए आपको जाना है अपीयरेंस और यहाँ से जाना है आपको कस्टमाइज़ पे। कस्टमाइज़र ओपन होने के बाद आप इस लोगो के ऊपर जाओगे, ये पेंसिल का आइकन यानी कि एडिट का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने लोगो और रेटिना लोगो का एक ऑप्शन आएगा, आप रिमूव कर सकते हो, आप चेंज पे भी क्लिक कर सकते हो। मीडिया लाइब्रेरी के अंदर इस थीम से रिलेटेड जो इमेजेस ऑलरेडी होंगे वो आपको यहाँ देखने को मिलेंगे, तो आप इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हो। और अगर आपको खुद का अपलोड करना है तो अपलोड पे जाओ, सेलेक्ट फाइल करके अपने कंप्यूटर से पिक कर सकते हो अपने लोगों को। इवन आप ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो यहाँ पे। ये प्रोवाइड करके सेलेक्ट करें, स्किप क्रॉपिंग करें ताकि आपका कंप्लीट लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिले। नीचे आ जाओ, इसको भी आपको चेंज कर देना है।
यहाँ से भी मैं वो लोगो सेलेक्ट कर रहा हूँ, चूज़ इमेज पे क्लिक करें, नीचे स्क्रॉल करो, ये आपका लोगो का विड्थ है, इसको अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे आप यहाँ पे एडजस्ट करें एंड पब्लिश के ऊपर क्लिक करें। पब्लिश होने के बाद यहाँ पे आकर के रिफ्रेश करें तो आपका ये Website है और इसका लोगो जो है वो चेंज हो चुका है। ये टेबल रिजर्वेशन या मेन्यू बार किस तरीके से काम करेगा इसके ऊपर ऑलरेडी मेरी एक डिटेल्ड वीडियो है, आप उसको चेक कर सकते हो। ऑलमोस्ट एक डेढ़ घंटे की वीडियो है, प्रॉपर Android एप्लीकेशन के साथ मैंने सिखा रखा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। फूड ऑर्डरिंग कुछ ऐसा करके मैं लिख दूंगा, आप उसको देख सकते हो। करंटली मैं इसको हटा रहा हूँ, लेकिन आप उसको देख करके बना सकते हो। ये कैसे रिमूव होगा, इसके ऊपर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा बटन, ये मुझे नहीं दिखाना, इसको यहाँ से रिमूव करें। ऑल राइट, इसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको पब्लिश करेंगे। अब आप देखोगे यहाँ पे ग्लोब का सिंबल है, ये मुझे नहीं दिखाना, इसकी जगह पे मुझे अपना लोगो दिखाना है। तो इसके लिए अपने लोगो पे क्लिक करें, नीचे स्क्रॉल करें, साइट आइकन या साइट टाइटल ऐसा कुछ ऑप्शन मिलेगा, आइडेंटिटी, इसके ऊपर सेलेक्ट आइकन करें और अपने लोगो को सेलेक्ट करके स्किप क्रॉपिंग करें और इसके बाद सिंपली आपको यहाँ से पब्लिश कर देना है। यहाँ पे आकर के अगर आप रिफ्रेश करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे आपका लोगो जो है वो लग चुका है। अब हमें जो भी चेंजेस करने हैं वो हम with the help of Elementor page builder यहाँ पे बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। तो जिस भी पेज के ऊपर आपको एडिटिंग करना हो उस पेज को आप यहाँ से नेविगेशन मेन्यू बार से ओपन करके रखोगे। ओपन करने के बाद ऊपर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट विद एलिमेंटर, इसको एक टैब में ओपन कर ले। एलिमेंटर ओपन होने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हो बेस्ट इन जो भी एरिया का नाम लिखा हुआ है उसके ऊपर टिक लगा रहा हूँ। यहीं से इरेज करके आप इसको टाइप कर सकते हो। इन केस अगर काम ना करे तो आप लेफ्ट हैंड साइड पे भी आकर के मैंने इसको यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया India. Steaks and BBQ आपके पास लिखा हुआ है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करने के बाद इस कंटेंट को मैंने चेंज करके लिख दिया यहाँ पे साइबर रेस्टोरेंट, ठीक है, ये मैंने इसको प्रोवाइड कर दिया। ये एच वन टैग लगा हुआ है, ज़रा मैं इसको हाईलाइट करके लेट्स गो विद एच टू ताकि ये दिखने में ऐसा आ जाए। आप एच वन के साथ जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। और अपडेट करें, अपडेट करने के बाद अपने Website पे आकर के रिफ्रेश करें तो ये कुछ ऐसा इंपैक्ट देगा आपको, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। नीचे आता हूँ मैं और यहाँ से इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, इसको भी मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है कि रिजर्वेशन एंड मेन्यू कार्ड के लिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो मिलेगा, आप उसको चेक कर सकते हो। अब मैं नीचे आ गया और इसको भी मैं कर देता हूँ यहाँ पे साइबर रेस्टोरेंट। ऑलराइट, अगर ये आपको इमेज पसंद ना आए और आपको ये चेंज करना है, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें, चूज़ इमेज पे क्लिक करें। मीडिया लाइब्रेरी से इस थीम के ऑलरेडी जो इमेजेस है वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और अगर आपको खुद से कोई अपलोड करना है तो अपलोड फाइल पे जा करके आप यहाँ से इमेजेस को अपलोड कर सकते हो। मैं करंटली देख लेता हूँ मीडिया लाइब्रेरी में कोई पोर्ट्रेट मोड की और अच्छी फ़ोटो हमारे पास है क्या, क्योंकि करंटली यहाँ पे थीम में पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटो जो है वो अप्लाइड है। तो अगर हम उससे मिलता जुलता रखेंगे तो हमें देखने में अच्छा लगेगा। लेट्स गो विद, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया, इंसर्ट पे क्लिक किया, आप देखो फोटो यहाँ पे चेंज हो चुकी है। सिमिलरली मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ, चूज इमेज पे क्लिक कर रहा हूँ, यहाँ से मैंने स्क्रॉल किया और देखते हैं हम कौन सी फ़ोटो को अप्लाई कर सकते हैं।
मैंने यहाँ पे ये वाला लगा दिया, ठीक है। ये हो जाने के बाद आपको अपडेट पे क्लिक करना है। रिजर्वेशन वाले बटन को मैं यहाँ से भी हटा रहा हूँ। बैकग्राउंड में एक वीडियो लगी है, अगर आपको उसको चेंज करना हो ना तो यहाँ आके छः डॉट पे क्लिक करना, स्टाइल पे जाओगे, स्टाइल पे जाने के बाद किसी भी यूट्यूब वीडियो का लिंक आप यहाँ पे पास कर देना, वो वीडियो आपकी बैकग्राउंड पे लग जाएगी। मेक श्योर वो वीडियो आप ऑन करते हो, वरना कॉपीराइट का प्रॉब्लम आएगा आपके पास। नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करते हैं, अगर ये लोगो ना पसंद आए क्लिक करके टाइप कर लो और जो फोटो है वो डायरेक्टली यहाँ से चूज इमेज पे जाकर चेंज कर लो। बहुत ईजी है इसको करना। यहाँ पे आते हैं हम लोग, अगर आपको ये कटोरी वाला ये जो भी है प्लेट के ऊपर पसंद ना आए क्लिक करो, चूज इमेज पे जाओ, खुद का अपलोड करना है यहाँ से करो, और अगर थीम से करना है तो यहाँ आता हूँ मैं। लेट्स टेक एन एग्जाम्पल, मुझे ये वाला लगाना है, मैंने यहाँ पे लगा दिया। ये प्राइस में डॉलर की जगह रुपी का सिंबल लगाना है, गूगल पे जाओ, गूगल पे जा करके टाइप करें रुपी सिंबल और कहीं से भी इसका ये रुपी का जो लोगो है ना सिंबल वो उठा लो, कॉपी कर लो और यहाँ क्लिक करके ना इस जगह पे आकर के डॉलर की जगह पे उसको पेस्ट कर दो। सिमिलरली थर्टी के ऊपर क्लिक किया, इस जगह पे आकर के पेस्ट कर दो। आप चाहे थर्टी का थ्री हंड्रेड करो, फोर हंड्रेड करो, ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसी तरीके से आपको हर एक को यहाँ पे चेंज कर लेना है, ठीक है। ये अगर आपको इमेजेस ना पसंद आए क्लिक करके बहुत ही easily with the help of Elementor page builder आप यहाँ पे जो एडिटिंग करना चाहो आप कर सकते हो। बात करते हैं एनिमेशन कैसे अप्लाई होगा। एनिमेशन के लिए या तो इंडिविजुअली लगा सकते हो एनिमेशन इस पे, इस पे, इस पे, या फिर इस बॉक्स पे क्लिक करके एडवांस पे जाना है। यहाँ से आपको जाना है मोशन इफेक्ट, एंट्रेंस एनिमेशन, ये सारे एनिमेशन के टाइप है, इनमें से किसी भी एक को आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और इसी तरीके से आपको अपने Website के हर एक एलिमेंट के ऊपर एनिमेशन जो है वो परफॉर्म करना है। तो मैंने यहाँ पे इन चारों के ऊपर एनिमेशन लगा दिया है। अपडेट पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ आकर के इसको रिफ्रेश करके देखते हैं कि जो एनिमेशन है और जो बाकी चेंजेस हैं वो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं या नहीं मिल रहे हैं। तो आप देखो ये एनिमेट होकर के आया। इसी तरीके से आपको complete Website को एनिमेट करना पड़ेगा। अब आते हैं हम लोग यहाँ पे अबाउट अस पेज के ऊपर। अगर आपको अबाउट अस पेज में कोई चेंजेस परफॉर्म करना हो बहुत ही ईजिली वो भी हो जाएगा। सिंपली आपको इसको एलिमेंटर के अंदर ओपन करके रख लेना है। एलिमेंटर ओपन होने के बाद जिस तरीके से मैंने आपको होम पेज के अंदर चेंजेस करके दिखाए हैं उसी तरीके से आपको यहाँ भी सारे के सारे चेंजेस जो है वो परफॉर्म कर लेना है, ठीक है। बैकग्राउंड इमेज चेंज करनी है सिक्स डॉट पे क्लिक करें, स्टाइल पे जाए, ये रही आपकी फोटो, चूज इमेज पे क्लिक करें और उससे मिलती जुलती फोटो के ऊपर क्लिक कर लो, या खुद से भी आप यहाँ पे चाहो तो अपलोड कर सकते हो। मैं करंटली इसको सेलेक्ट करके यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करता हूँ तो आप देखो बैकग्राउंड की इमेज भी हमारी यहाँ पे बहुत ही ईजिली चेंज हो चुकी है। इसी प्रोसेस को फॉलो करते हुए आपको यहाँ पे सारी एडिटिंग जो है अपने Website के ऊपर वो यहाँ पे परफॉर्म करना है। बहुत ईजी है with the help of WordPress and Elementor page builder किसी भी Website को यहाँ पे क्रिएट करना। तो कुछ इस तरीके से WordPress का यूज़ करके हम लोग यहाँ पे एक Website को क्रिएट करते हैं। मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching guys.